सकते विन संब्र मेरे प्यारे साथियों मेरे दोस्तों सिक्वेंस रीज के इस सेशन में हम लोगी काफ़ी इंपोर्टिकी प्रफ करने जा रहे हैं होनाकि प्रॉडल्मि आयटी जही में प्रिवियेस एयर में पूछा जा चुका है काफ़ी पहले पूछा गया था और यह NCRT का भी प्रावलम है लेकिन यह प्रावलम काफी काफी इंपोर्टेंट हो सकता है आपके जे मेन के पॉइंट आव यू से तो देखते हैं यह प्रावलम क्या है प्रावलम यह कहा जा रहा है कि दर डिफ्रेंस बिट्विन एनी टू इंटेर dłट scientifically एंटेर आंगल इफंपोर्ब के फाइब कोई लिगरी और उस पालिगन का जो फोनगिव्ट इंटेर्यर रैंगल का जूँ डिफरेंस है 5 डिगरी के क्वाल है एंगे स्मॉलेश्ट एंगल कहा जा रहे है 120 डिगरी है तो आपको कहा जा रहा है आपको बताना है तो आपको क्या दिख रहा है यहां पर अगला वाला 125 डिग्री होगा अगला वाला 130 डिग्री वह इस तरीके से चलेगा अब पॉइंट यहां पर क्या है कि कहा जा रहा है आपको यहां पर कि टोटल नमबर आफ साइट सब्ड़ पॉलीगन बताना है इसमें देखें क्या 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 ट्रिकी पॉइंट जो आपको ध्यान में रखा है वह यह है कि टोटल इंटेरियर एंगल का जो सम होता है किसी भी का जिसकी sides n के एककोल होती है वो होती है n-2 into 180 degree right total sum of the interior angles of the polygon having n sides जो की n-2 into 180 degree है वो किसके कोलोगा वो होगा आपका sum up to and terms और sum up to and terms of arithmetic progression जो कैसे निकालेंगे पाइना टर्म 120 degree common difference 5 degree है formula जो यूज करेंगे n upon 2 2a plus and minus 1 into d इसका यूज करके आप sum up to and terms निकाल लेंगे जो किसके को लोगा n-2 into 180 degree यह main point है इस equation को solve करेंगे हैं you will get the value of n तो पहले यहां तक हम लोग देख लेते हैं and minus 2 into 180 degree यह आखिर है क्या जैसा कि हमने डिस्टर्स क्या this one is the total sum of the interior angles of the polygon having n sides यह क्या है यह आपका sum up to and terms of the API यह जो interior angles हैं इस polygon का वो arithmetic progression form कर रहा है जैसा कि problem में दे रखा है जिसमें की first term 120 degree है क्योंकि smallest angle कहा गया आपका smallest angle 120 degree है और आपका दो successive interior angle की बीच का difference 5 degree है that means common difference कितना हो या 5 degree तो using the concept of the sum up to and terms of the AP मैंने यह लेग लिए अब इसको आप क्या करेंगे simplify करेंगे simplify करके n का यहाँ पे quadratic बनेगा और जो n का quadratic मनेगा after simplification जो आप खुद घर पे करें मैं यहाँ पे नहीं करने जा तो जो n का quadratic मनेगा वो बनेगा n स्क्वाइर माइन स्क्वाइर माइन स्वेंटी फाइव एंड प्लस 144 इकवल टू जीरो राइट तो यह एन का 16 इंटो n-9 तो यह एक और जीरो एंड हैंस एन विल कम आउट 9 एंड 16 आप ने इसे फेक्टराइज किया फेक्राइज करने के बाद आपके पास आ रहा है एन माइनस 9 इंटो n-16 डैट विल बेक्टो जीरो एन की विल्यों आगे 9 इंड 16 इसका मतलब इस जो पॉलिगन का टोटल नंबर आप साइट कितना हो सकता है 9 इंड 16 अब यहां से फिर से एक ट्रिकी पॉइंट है क्या दोनों आंसर होगा या इसमें से कोई एक होगा यह द जादा पॉसिबल ही नहीं है तो देखिए आप यदि एन इकोल टो 16 ले लेते हैं तो उसकेस में कई सारे इंटेरियर एंगल जो है 180 डिग्री से जादा आ जाएगा तो इसका मतलब हो गया कि एन इकोल टो 16 इसका मतलब कॉन सा पॉसिबल इसमें 9 इसका मतलब टोटल नंबर of sides of the polygon जो होगा simple सी बात है वो 9 केकोल होगा क्योंकि जब आप 9 लेंगे तभी जाकर के आपका जितने भी interior एंगल है वो 180 डिग्री से कम आएगा तो यह problem काफी tricky problem है और यह J main के point वो इसके काफी important problem है हो सकता है पूछा जाए तो इसको आप धियान में रखना तो यह problem मैंने discuss किया मेरे दोस्तों मेरे साथियों अगली session में फिर से मिलते हैं हम लोग कुछ नए problem के साथ कुछ नए concepts के साथ right okay thank you and thank you very much